नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है सुनील और आप देख रहे हैं हमारा यूट्व चैनल जिसका नाम है टेक्निकल सुरूप आज के वीडियो में हम बात करना नोकिया 5310 के बारे में चलिए तो बात करते हैं नोकिया 5310 पहले बात करते हैं हम डिस्प्ले की डिस्पले इसमें 2.4 इंच का है और डिस्पले का टाइप है वो TFT है वहीं screen to body ratio calculated 27.52 है screen resolution इसमें 24,0 in to 320 pixel है और pixel density की बात करें 167 là पहले हैं आगे बात करते हैं storage की इंटरनल मेमोरी इसमें 16 MB है और expandable इसमें अप टू 32 GB है नेक्स बात करते हैं कैमरा की कैमरा इसमें सिंगल कैमरा है और मीन कैमरा है 0.3 मेगापिक्सल है वहीं रेजुलेशन 0.3 मेगापिक्सल है और इसमें जो कैमरा फीचर है वो डिजिटल जूम है वहीं इमेज जो रेजुलेशन है इसका 640 x 480 पिक्सल है और इसमें LED फ्लैसलाइट की सुझदा भी है नेक्स रखते हैं बैटरी के बारे में ये बैटरी इसमें रिप्लेसिबल है और इस्टेंड राइट टाइम है जो इसका 2720 हावर्स है टॉप टाइम की बात करें तो अप है 12000mh नेक्स्ट बात करते हैं नेट्रोक कनेक्टिविटी की नेट्रोक शपोर्ट इसमें 2G ही करता है और ब्लुटूथ इसमें 3.0 है और सिम 1 2G बैंड जेसम 1800-900 मेगा हर्स और जीपी आरस भी इसमें एविलेबल है वहीं USB कनेक्टिविटी में इसमें मैक्रो USB 2.0 सपोर्ट करता है अब बात करते हैं डिजाइन की डिजाइन इसमें जो सबसे पहले विट्ट देखा जाए तो विट्ट इसमें 52.4 mm है और वेट इसका 88.2 ग्राम से है थिकनेस की बात करें तो 13.1 mm है है हाइट इसकी 123.7 mm है अब बात करते हैं कलर की कलर इसमें ह है और दूसरा ब्लैक एंड रेड है और जो रैम है इसमें रैम 8 MB है वहीं मल्टी मीडिया की बात करें तो इसमें म्यूजिक फॉर्मैट MP3 को सपोर्ट करता है अफम रेडियो इसमें एविडेवल है जो की आप इसका वायरलेस को एफम यूज कर सकते हैं और यूजियो जै जाए कि इसमें रिंग टोन म्यूजिक रिंग टोन को भी आप चेंज कर सकते हैं पॉली मैनिक रिंग टोन वाइबरेशन भी इसमें है बाकी जो बेसिक फोन में जो सारी चीजी होती है वह इस फॉन में एविलेवल है जैसे कि जो लोग पहले गेम छोटे गेम स्केरते थे और वहीं फोन बुक जो लिमिटेड है पर लेकिन है इसमें एविलेवल और अधर फैसलेटी जैसे कैल्कुलेटर स्टॉप वाच कैलेंडर और अलरम भी इसमें वहीं आप इसमें ब्राउजर भी यूज कर सकते हैं जो कि है टोजी लेकिन इंटरनेट पर यह हलका चलेगा पर चलेगा जरूर वेब ब्राउजर